नमस्कार, आप देख रहे हैं Himachal Dastak Web TV, मैं पूनम।
और मैं यशपाल सिंह।
तो आइए नजर डालते हैं कोरोना वायरस से जुड़ी आज की कुछ अहम खबरों पर।
हिमाचल प्रदेश के विश्वसनीय ज्वेलर भूषण ज्वेलर्स सोलन।
जयसिंहपुर उपमंडल के तहत पीएचसी लंबा गाँव से एक कोरोना संदिग्ध महिला को टीएमसी रेफर किया गया है। ये महिला अपर लंबा गाँव की रहने वाली है। हालाँकि महिला की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, लेकिन उसका बेटा कुछ दिन पहले जालंधर से आया हुआ है। आज जयसिंहपुर में सुबह ही दो महिलाओं में कोरोना के लक्षण पाए जाने की चर्चाएँ गर्म रहीं। एक महिला को हालाँकि जाँच के दौरान ब्लड प्रेशर व शुगर की दिक्कत पाई गई, जबकि दूसरी महिला को लक्षण पाए जाने पर दोपहर बाद टीएमसी रेफर किया गया। बिलासपुर क्षेत्रीय अस्पताल में वीरवार देर शाम कोरोना वायरस से संदिग्ध व्यक्ति का एक नया मामला सामने आया है। इस व्यक्ति को आइसोलेशन वार्ड में भर्ती किया गया है। जानकारी के अनुसार ये व्यक्ति कुछ दिन पहले विदेश से लौटा था। इस व्यक्ति को क्वारंटाइन के तहत घर पर रखा गया था, लेकिन वीरवार को इस व्यक्ति ने बुखार होने की शिकायत की तथा अपने टेस्ट करवाने का आग्रह किया। स्वास्थ्य विभाग ने इस व्यक्ति के सैंपल ले लिए हैं तथा जाँच के लिए भेज दिए हैं।
बाजारों में उमड़ी भीड़, प्रशासन की अपील बेअसर, लोग कोरोना से बेखबर। कोरोना वायरस से निपटने को लेकर जारी कर्फ्यू के दौरान वीरवार को ढील दी गई, लेकिन जैसे ही बाजार खुले तो लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा। ऐसा ही नज़ारा नाहन में देखा गया। एक साथ कई लोगों के उमड़ने से ऐसा लगा कि शायद लोग कोरोना को लेकर अभी भी पूरी तरह से अनजान हैं। इसको देखते हुए प्रशासन ने फैसला लिया है कि जिला में अब हर रोज 9 से 12 बजे तक कर्फ्यू में ढील दी जाएगी।
तो रिव्यू किया गया है। पहले कर्फ्यू में दस से एक ढील दी गई थी और हमने सोचा था कि एक दिन ढील देंगे, एक दिन सैनिटाइजेशन करेंगे, लेकिन लोगों को लगता है कि कुछ ज़्यादा ही पैनिक है। जिसको एक किलो सामान लेना वो भी चार किलो सामान लेके जा रहा है। अब प्रशासन ने ये फैसला किया है कि डेली नौ से बारह ढील देंगे, जो भी एसेंशियल कमोडिटीज़ है लोग आराम से ले सकते हैं।
इसी तरह पांवटा में भी कोरोना को लेकर जागरूकता मुहिम फेल होती दिखी। लोगों ने सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करने के बजाय जमकर भीड़ लगा दी और अनजाने में कोरोना वायरस को न्योता दे दिया। उधर सुंदरनगर के बाजार में भी हालात बेकाबू दिखे। हालाँकि प्रशासन लगातार लोगों को जागरूक करता रहा, परंतु लोग नियमों को धत्ता बताकर खरीदारी करने में मशगूल रहे। इसी तरह कर्फ्यू में ढील मिलते ही लोग रोहडू के बाजारों में हजूम बनकर उमड़ पड़े। प्रशासन की अपील के बाद लोगों की ये लापरवाही हैरान कर देने वाली है।
श्री बालाजी अस्पताल कांगड़ा में क्वारंटाइन किए गए 220 लोगों के स्वास्थ्य की जाँच के लिए वीरवार को धर्मशाला से चिकित्सकों का एक दल यहां पहुँचा।
डॉक्टरों ने अस्पताल परिसर में क्वारंटाइन किए गए 220 लोगों के स्वास्थ्य की गहनता से जाँच की। इस अवसर पर स्वास्थ्य विभाग की टीम के साथ साथ प्रशासनिक अधिकारियों का दल भी मौके पर मौजूद रहा, क्योंकि क्वारंटाइन किए गए इन 220 लोगों में से कुछ स्टाफ के लोग पिछली रात से ही घर जाने की जिद पर अड़े हुए थे, जिन्हें प्रशासन के अधिकारी समझाने के लिए प्रयासरत थे। पुलिस अधीक्षक कांगड़ा सुनील राणा ने कहा कि इन लोगों को कब यहां से बाहर निकाला जाएगा अथवा कब घर भेजा जाएगा, इसके बारे में फैसला चिकित्सीय जाँच के बाद चिकित्सा दल के उच्च अधिकारी ही करेंगे।
ऊना में कर्फ्यू तोड़ना पड़ा महँगा, पुलिस ने जब्त की 21 गाड़ियाँ। कोरोना वायरस से निपटने के लिए सरकार ने प्रदेश भर में कर्फ्यू लगा दिया है, लेकिन कई जगह लोग कर्फ्यू का उल्लंघन करते देखे गए। जिला ऊना में पुलिस ने अब तक नियम तोड़ने पर 21 वाहनों को जब्त किया है। वहीं बेवजह घूम रहे युवाओं की उठक बैठक भी करवाई है। इस दौरान पुलिस ने एक एंबुलेंस को भी सवारियाँ ढोने के चलते जब्त किया है।
नहीं, ऐसे कोई बात नहीं है। हम अभी भी सबको इंसिस्ट कर रहे हैं, पुलिस वालों को भी बोला है कि ये थोड़ी सी आपको भी परेशानियाँ हैं, थोड़ा सा आपको भी फ्रस्ट्रेशन होगा, परंतु सबसे अच्छे से बात करें और सब सबको समझाएँ, इसका मतलब इस सिचुएशन की संवेदनशीलता को समझाएँ।
मेरठ के युवाओं के लिए अन्नदाता बनी धर्मशाला पुलिस, तीन दिन से भूखे युवाओं को खिलाया खाना। धर्मशाला पुलिस के जवान न केवल कर्फ्यू के दौरान अपनी ड्यूटी बजा रहे हैं, बल्कि भूखों को खाना खिलाने में भी धर्मशाला पुलिस पीछे नहीं है। ऐसा ही एक मामला वीरवार को सामने आया, जब दो युवक पुलिस थाना के बाहर लगाए नाके से गुजरे। पुलिस जवानों ने उनसे कर्फ्यू के दौरान घूमने का कारण पूछा तो युवकों की आँखों से आँसू निकल गए। दोनों युवकों ने पुलिसकर्मियों को बताया कि वे यहाँ फेरी लगाने का काम करते हैं और कर्फ्यू के चलते उन्हें तीन दिन से खाना नसीब नहीं हुआ है, जिसके चलते वे बिस्कुट व नमकीन खाकर गुजारा कर रहे थे। आज वे खाने की तलाश में निकले थे, लेकिन नहीं मिला। ड्यूटी पर तैनात हेड कांस्टेबल अरविंद कुमार ने उन्हें पुलिस की मेस से खाना उपलब्ध करवाने की बात कही, लेकिन मेस में खाना पकाने की व्यवस्था न होने पर हेड कांस्टेबल विजय कुमार ने अपने घर से खाना मंगवाकर दोनों युवकों को खिलाया।
हम भूखे थे सर, पुलिस ने हमें खाने, कांगड़ा पुलिस ने हमें सर खाना खिलाया, हमारी बहुत मदद की और आगे भी मदद करने का सर नहीं, हमने एक्चुअली आज तक पुलिस को कोई मदद करते हुए नहीं देखा सर। हम जहाँ के रहने वाले सर, जिला मेरठ यूपी के रहने वाले हैं, वहाँ पर ज़्यादातर कोई किसी की मदद नहीं करता, लेकिन कांगड़ा पुलिस बहुत अच्छी है सर।
कुल्लू में वन मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर तथा डीसी कुल्लू ऋचा वर्मा ने जिला प्रशासन की ओर से गरीब तथा जरूरतमंदों को एक महीने का राशन मुफ्त में बांटा। वन मंत्री गोविंद सिंह ने कहा, ये पहल इसलिए की गई ताकि कोई भी गरीब तथा दिहाड़ीदार परिवार भूखा न रहे। डीसी ऋचा वर्मा ने कहा कि हमने 400 लोगों की लिस्ट बनाई है जो कि दिहाड़ी पर काम करते हैं और हिमाचल नहीं बल्कि अन्य राज्यों से आए हुए हैं।
कोरोना को कर्फ्यू से मात देने की सरकार की कार्रवाई के बीच अब किसानों के लिए एक नई खबर निकल कर आ रही है। उपायुक्त सोलन केसी चमन द्वारा मार्केट कमेटी सोलन के सचिव रविंद्र शर्मा के साथ हुई बैठक में ये निर्णय हुआ कि किसानों की खेतों में तैयार फसल, मटर या अन्य उत्पाद को मंडी तक लाने के लिए परमिट जारी किया जाएगा। ये परमिट 14 अप्रैल तक मान्य होगा। जानकारी के अनुसार मार्केट कमेटी अपने कमीशन एजेंट यानी आड़ती के माध्यम से क्षेत्र के एक या दो वाहनों को ये परमिट जारी करेगी। मंडियों तक फसल पहुँचाने पर पुलिस भी पाबंदी नहीं लगाएगी। किसानों को कर्फ्यू में कुछ रियायतें भी दी जाएँगी। बता दें कि सोलन मंडी प्रदेश में एकमात्र मंडी है जिसमें कर्फ्यू के बाद भी लोगों तक फल, सब्जी और राशन पहुँचाने के लिए खुला रखा गया है। क्या होंगी ये रियायतें, बता रहे हैं मार्केट कमेटी सोलन के सचिव रविंद्र शर्मा।
सभी सोलन वासियों को मैं एक अपील करता हूँ और उनके ध्यानार्थ लाना चाहता हूँ, विशेषकर किसान भाइयों के, जिनके घर में आजकल खेतों में मटर की फसल पैदा हो गई है। मटर की फसल जिन भी किसानों के खेतों में इस टाइम तैयार हो गई है, वो चिंता ना करें। हिमाचल प्रदेश सरकार में आपको सुविधार्थ जिलाधीश महोदय की तरफ से आदेश हुए हैं कि हम यहाँ से एक परमिट इशू करेंगे आपको। जो भी आपकी एक ट्रांसपोर्ट की कोई व्हीकल होगा, वो ट्रक, टेंपू, जीप, जो भी आप करना चाहें, उसको यहाँ जो कंसर्न आपका कमीशन एजेंट है जिसको आप अपना माल बेचते हैं, उसके थ्रू आपको परमिट प्राप्त होगा और वो परमिट 15 अप्रैल तक वैलिड रहेगा। 15 अप्रैल तक आपका सारा मटर वो मंडी में लाएगा और वापस खाली जाने की भी उसे आज्ञा होगी।